Hello everyone, welcome back to my channel Riddhi Official Zone. आज हम लोग आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक को यहाँ पे शेयर करने वाली हूँ, जो कि है Knowledge यानी कि ज्ञान। तो इसके मीनिंग और डेफिनेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। ज्ञान के प्रकार आपको बताना है, विशेषता यानी कि करेक्टरिस्टिक्स आपके एग्जाम में आते हैं, और आपके कुछ यहाँ पे फॉर्म्स ऑफ Knowledge बोल सकते हैं या फिर आप फैसेट ऑफ Knowledge भी कहते हैं। यहाँ पे स्पेलिंग में मिस्टेक हो गई है, एक बार आप चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। फैसेट ऑफ Knowledge है, ये सारे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोग के साथ शेयर करूंगी। वीडियो को एंड तक देखिएगा, इस टॉपिक को आप लोग एंड वक्त देखिएगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लॉन्ग क्वेश्चन में आपको पूछा जाता है। तो ये लॉन्ग और शॉर्ट में सिंगल जो भी क्वेश्चन पूछा जाए, चाहे करेक्टरिस्टिक्स आ जाए या फिर आपके ज्ञान के सारे पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पे आ सकते हैं, टाइप्स और फॉर्म्स ऑफ Knowledge. तो वन बाय वन आप लोगों को यहाँ मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ। चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और डेली मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे बीएड फर्स्ट और सेकंड ईयर की वीडियो अपलोड कर रही हूँ। एग्जाम से पहले जितने भी इंपॉर्टेंट आप लोगों के यहाँ पे कंटेंट होगा वो मैं अपलोड करूँगी। तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया होगा, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। जैसे ही वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाएगा। तो चलिए आज का हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं मीनिंग ऑफ Knowledge, यानी कि ज्ञान का अर्थ, यानी ज्ञान होता क्या है। तो सिंपल शब्दों में हम वो कह सकते हैं कि किसी भी चीज़ के बारे में जानना, ठीक है, उसी को हम क्या कहते हैं, Knowledge. वो यही चीज़ हमारी ज्ञान होती है, यानी टू नो अबाउट समथिंग। किसी भी चीज़ के बारे में हम जानते हैं, चाहे वो कोई भी वस्तु होगी आपकी या फिर कोई भी ऐसे फैक्ट होंगे, तो वो हमारी Knowledge कहलाती है। यहाँ में definition देख सकते हैं। मीनिंग में आप लोग लिखेगा कि knowledge is a belief but these belief must be real और ट्रू। यस, ज्ञान होता है वो आपका एक बिलीव होता है, यानी कि हमारा एक विश्वास होता है। तो इसीलिए जो बिलीव होना चाहिए, यानी कि जो Knowledge के ऊपर बिलीव है, मस्ट बी रियल और ट्रू। तो वो क्या होना चाहिए, रियल होना चाहिए, सच होना चाहिए, ठीक है, एंड प्रॉपरली जस्टिफाइड, और एक तरीके से प्रॉपरली यहाँ पे जस्टिफाइड भी होना चाहिए। Therefore knowledge is properly justified and true और बिलीफ। इसमें हम लोग यहाँ पे ये कह सकते हैं कि जो हमारे यहाँ पे Knowledge होती है, कि कोई भी हमारी यहाँ पे Knowledge है तो तीन चीज़ों पे यहाँ पे मेन डिपेंड करती है, ठीक है। जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, पहला आता है जस्टिफाइड, दूसरा ट्रू और तीसरा आता है बिलीफ, यानी कि सत्य, विश्वास, और आप लोगों का यहाँ पे क्या आता है, विश्वास, सत्य को यहाँ पे ज्ञान को उचित रूप से यानी कि जस्टिफाई करना। हमारे एक पहली चीज़ आ जाती है कि कोई भी स्टेटमेंट होगा, पहली चीज़ जो भी हमें Knowledge प्राप्त कर रहे हैं उसके लिए जो भी स्टेटमेंट होगा वो जस्टिफाइड होना चाहिए, ठीक है, पूरे तरीके से। दूसरा आप कह सकते हैं कि वो हम पहला क्या होना चाहिए कि ट्रू होना चाहिए, यानी कि वो एक सच होना चाहिए, सत्य ही होना चाहिए, उसमें कुछ ना कुछ सच्चाई होनी चाहिए। और तीसरा कि वो एक बिलीव्ड किया हुआ होना चाहिए, बिलीव्ड यानी कि विश्वास किया हुआ होना चाहिए, उसी को हम लोग Knowledge कहते हैं।
एग्जाम्पल ले लो कि अगर कोई भी स्टेटमेंट है, क्योंकि स्टेटमेंट जो होगी वो बिलीव नहीं करता किसी भी सिंपल चीज़ पे, अगर कोई स्टेटमेंट है तो वो बिलीव नहीं करेगा, ठीक है। अगर कोई यहाँ पे आप लोगों की जस्टिफाइड है, ट्रू है, तो वो क्या है, आपकी कोई भी ऐसी चीज़ है अगर वो बिलीव ही नहीं करती, उसे जस्टिफाइड ही नहीं किया होता, ट्रू ही नहीं होगी, तो हम इसे ज्ञान नहीं बोल सकते। इसीलिए बोला जाता है कि जब उसमें कोई भी सच्चाई होगी, कोई भी बिलीव होगा या फिर कोई भी चीज़ वो जस्टिफाइड की होगी यानी कि सिद्ध किया गया होगा, तो वो आपका ज्ञान होगा। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे हम लोगों को ये बात पता है कि जो सन है यानी जो सूरज है वो ईस्ट से ही राइज होता है, ठीक है, यानी कि वो आपका पूरब से ही उगता है। तो जो ये हम लोगों को Knowledge है, जो ये ज्ञान है, तो ये हम लोगों को एक ट्रू बिलीव है, ठीक है, एक ये सच माना गया, पूरा बिलीव है, तभी सबने जाके इसको माना है ना, क्योंकि सूरज जो आपका यहाँ पे ईस्ट में राइज होता है तो ये आपका एक यूनिवर्सल ट्रुथ माना जाएगा। हमारा ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ होता है, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि एक फैक्ट है जिसमें हम सबको कई सालों से हमने सब चीज़ को ऑब्जर्व किया है, तब जाके लोगों ने माना है। तो ये एक तरीके का ज्ञान होता है किसी भी चीज़ के बारे में पता होना। बस वो क्या होनी चाहिए कि वो आपके जो, जो भी चीज़, जैसे स्टेटमेंट में मैंने बताया कि सूरज क्या होता है, वो पूरब से उगता है, यानी कि आपके ईस्ट से राइज होता है, तो ये स्टेटमेंट जस्टिफाइड है, ट्रू भी है और ये बिलीव्ड भी है। तो ये आपका होता क्या है, एक्यूरेट, इसे हम लोग कहते हैं ज्ञान। डिक्शनरी मीनिंग ऑफ Knowledge में है कि is fact, information and skill acquired through experience और एजुकेशन, द थियोरेटिकल और practical understanding of a subject. यहाँ पे भी वही वाली बात है कि जब आप अपने एक्सपीरियंस से यानी अपने अनुभवों से या फिर अपने एजुकेशन यानी शिक्षा से जो हम किसी भी सब्जेक्ट की थ्योरेटिकल या फिर प्रैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग होती है, यानी कि सैद्धांतिक और व्यवहारिक उसमें समझ होती है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, Knowledge कहते हैं। तो ज्ञान हमें एक्सपीरियंस और हमारे एजुकेशन, दो चीज़ यहाँ पे लिखी है कि ज्ञान हमारे एक्सपीरियंस और एजुकेशन, इन दोनों से ही आता है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू वाटले उन्होंने बताया था कि द वर्ड Knowledge, जो आपका Knowledge का शब्द है वो तीन चीज़ों से यहाँ पे बताया। पहला ट्रुथ, दूसरा प्रूफ और कन्विक्शन, जो कि मैंने आपको एक्सप्लेन किया। तो उन्होंने भी बताया कि जो हमारा ज्ञान होता है वो ट्रुथ पे यानी कि सच्चाई पे, सत्य पे आधारित होना चाहिए, प्रूफ होना चाहिए कि हाँ वो चीज़ वैलिड है, और तीसरा कन्विक्शन, कोई भी धारणा होनी चाहिए जो कि यहाँ पे मानी जाती है। तो ये होता है आपका Knowledge जो आपको मीनिंग में लिखना है। यहाँ पे प्लेटो के अनुसार भी यहाँ पे कॉन्सेप्ट में आप लिख सकते हैं बात कि प्लेटो ने यहाँ पे बात बोली थी, the philosopher Plato famously defined knowledge. Plato ने अपने हिसाब से Knowledge को यहाँ पे डिफाइंड किया था जस्टिफाइड ट्रू बिलीव, यानी जो Knowledge होता है वो हमारे जस्टिफाइड ट्रू और बिलीफ इन तीनों पे एक्सप्लेन किया जाता है। तो डेफिनेशन है ऑफ नॉलेज की, आप लोग ये भी लिख सकते हैं जो कि आपकी नॉलेज में आती है। द फैक्ट ऑफ नोइंग, किसी भी फैक्ट को, किसी भी तथ्य को जानना आपका ज्ञान होता है। Information of what is already known, एक वो सूचना, एक वो इंफॉर्मेशन जो ऑलरेडी क्या होती है, पहले से ही हमें पता होता है उसके बारे में, वो होता है ज्ञान। The whole of what can be learned और फाउंड आउट, यानी कि जो भी सब कुछ हमने सीखा है या पता लगाया जा सकता है उसे, तो वो आपके आता है ज्ञान में। तो ये आपकी डेफिनेशन हो गई। तो यहाँ पे बेसिकली आपके एग्ज़ाम में दो तीन तरीके की और भी डेफिनेशन यहाँ पे अलग-अलग विद्वानों ने दी है, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी ज़्यादा सफिशिएंट हो आप उसे याद कर सकते हैं। मोस्ट प्रोबेबली अगर आप लोग कोशिश कर पा रहे हैं तो आप लोग क्या कर सकते हैं, उनके नाम के साथ इस तरीके से एग्ज़ाम में हाईलाइट करके लिख सकते हैं। अदरवाइज़ ये कंपलसरी नहीं है कि आप लोगों के एग्ज़ाम, क्योंकि एग्ज़ाम में ये कभी नहीं पूछा जाता कि नॉलेज की डेफिनेशन इनकी है तो इन्होंने क्या बात बोली थी। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी डेफिनेशन जो आपको ईजी तरीके से लर्न हो जाए आप लोग वही कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे बताया था मीनिंग में ये कि knowledge is an awareness of familiarity gained by experience of a fact और situation on the theoretical and practical understanding of a subject. यानी कि किसी भी सब्जेक्ट में, किसी भी विषय के बारे में अगर हमें थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकली उसकी अंडरस्टैंडिंग होगी तो वो हम क्या होंगे, अपने एक्सपीरियंस और उसे अपने अनुभव और अपने एजुकेशन से ही क्या करते हैं, उससे सीखते हैं, उसे होती है। तो ये आपके बताया था। यहाँ पे तीन यहाँ पे बने विद्वान बता दिए जिन्होंने यहाँ पे बताया था कि ज्ञान क्या होता है। तो रूसेल ने बोला था कि knowledge is that which enlighten the human mind, यानी जो ज्ञान होता है वो मानव के मन को क्या करता है, इलाइट करता है। दूसरा यहाँ पे बोला था विलियम जेम्स में कि नॉलेज इज अनदर नेम, यानी ज्ञान का क्या है, एक अनदर नाम है for practical achievement and success, यानी कि आपकी सफलता का प्राप्त करने के लिए एक दूसरा नाम हम लोग कह सकते हैं नॉलेज। प्रोफेसर जोड ने बोला था कि knowledge is an addition to our existing information and experience, यानी उन्होंने बोला था कि जो हमारे ऑलरेडी कोई भी चीज़ की इंफॉर्मेशन है, जो हमारे पास ऑलरेडी किसी चीज़ का एक्सपीरियंस है, अनुभव है, उसमें जो हम एडिशन यानी कि कोई भी चीज़ की वृद्धि करते हैं या तो वो हमारी नॉलेज कहलाती है। यानी हमें कोई भी चीज़ की अगर यहाँ पे इंफॉर्मेशन होती है और अगर हम लोग उसमें कुछ नया ऐड करते हैं तो वो हमारी नॉलेज कहलाती है। तो इस तरीके से आप लोग अपने एग्जाम में डेफिनेशन यहाँ पे लिख सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे कि टाइप्स ऑफ नॉलेज, यानी कि ज्ञान के प्रकार क्या होते हैं। पहला आता है, वैसे तो बहुत सारे प्रकार हैं बट आपके एग्जाम के लिए इतना सफिशिएंट होगा, आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं। तो स्क्रीन पे पहला आप देखेंगे प्रायर नॉलेज। प्रायर नॉलेज जिसके नाम से आपको पता चल रहा है, यहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं पहले से, प्राथमिक ज्ञान है, पहले से ही इसे लिख सकते हैं। प्रायर नॉलेज वो नॉलेज होती है यानी विच कम्स बिफोर, जो कि पहले से ही होती है। यानी ऐसी ये एक ऐसी नॉलेज है, ये एक ऐसा ज्ञान है जिसके लिए हमें कभी भी एक्सपेरिमेंट ना करना पड़े। ठीक है, जैसे प्रायर Knowledge के लिए हमें किसी भी एविडेंस की, किसी भी सबूत की यहाँ पे ज़रूरत नहीं होती। ये एक उस तरीके का ज्ञान है जिसमें हम ऑब्जर्वेशन की हमें यहाँ पे नीड नहीं होगी, हमें किसी जस्टिफिकेशन की नीड नहीं होगी, हम इसको एक्सपीरियंस नहीं करते, ठीक है। हम पहले से ही इसके यहाँ पे वैलिडिटी बन गई होती है, इसके आधार पर हम मान लेते हैं कोई चीज़ लाइक फिक्स होती है। जैसे मैथ का होगा, आप लोग एग्जांपल देखिएगा तो प्रायर Knowledge में हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं कि प्रायर का मतलब विच कम बिफोर, जो कि पहले से ही होता है। A prior is the knowledge that is attained independently of any experience. जैसे मैंने आपको बताया कि जो हमारा प्रायर Knowledge है इसमें हमें किसी भी एक्सपीरियंस की नीड नहीं होती, पहले से ही हमें इसके बारे में पता होता है। In this we acquire knowledge merely by theoretical reasoning rather than any experience और एनी ऑब्जर्वेशन। तो इसमें जैसे आपको मैंने बताया कि इसमें हमें केवल किस चीज़ की, एक थियोरेटिकल की, एक रीजनिंग की, राइट, इसमें कोई भी लॉजिक नहीं लगाना होता हमें, क्योंकि हमें पहले से ही कॉन्सेप्ट है, इसमें हमें कुछ पता लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो प्रायर Knowledge में आप लोग कह सकते हैं कि एक नॉन एम्पेरिकल, यानी कि पहले से ही सिद्ध होती ना हो तब भी, तो वो चीज़ आपकी मानी जाती है। तो प्रायर Knowledge में हम लोग कोई भी चीज़ को, हमारे कोई भी ज्ञान को हम लोग थियोरेटिकल यानी कि उसको सैद्धांतिक से या फिर रीजनिंग यानी तर्क करके जानते हैं। इसमें एक्सपीरियंस और ऑब्जर्वेशन की नीड नहीं होती। एग्जाम्पल के तौर पे आप लोग देख सकते हैं, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही आता है मैथमेटिक्स की कैलकुलेशन, यानी मैथ में जितने भी फॉर्मूले होते हैं, जो थ्योरीज होते हैं, जो हम पढ़ते हैं अपने यहाँ पे मैथ्स की थ्योरीज हो, तो ये एक बेस्ट एग्जाम्पल आप लोग प्रायर Knowledge में कह सकते हैं, ठीक है। तो ये प्रायर Knowledge का एग्जाम्पल है। क्यों? क्योंकि इसमें जो है we use prior knowledge to calculate any sum, क्योंकि हमें पता है कि ये चीज़ क्या है, पहले से ही फिक्स है, क्योंकि ये एक थियोरेटिकल चीज़ है, रीजनिंग है, तर्क की हुई चीज़ है। इसमें आपको एक्सपेरिमेंट की नीड नहीं होगी कि पहले आप एक्सपेरिमेंट करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे इस फॉर्मूले को, देन फॉलो किया जाएगा, नहीं। तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन का प्रायर Knowledge का बेस्ट एग्जाम्पल है, इस तरीके से आप लोग लिख सकते हैं। नेक्स्ट आता है आप लोगों का पोस्टेरियर Knowledge. इस Knowledge में दोस्तों क्या होता है कि ये बेस्ड होते हैं हमारे ऑब्जर्वेशन और हमारे एक्सपीरियंस पे। जैसे कि प्रायर Knowledge में हमें एक्सपीरियंस और ऑब्जर्वेशन की नीड नहीं होती है, बट पोस्टेरियर Knowledge में, पोस्टेरियर का नाम ही यहाँ पे पता चल रहा है, ये आपके बाद में आती है, ठीक है। जो हमें बाद में यहाँ पे इसका ज्ञान होता है वो होती है पोस्टेरियर Knowledge. तो इसमें हमें ऑब्जर्वेशन की, एक्सपीरियंस की नीड नहीं है, ना ही किसी हमें अनुभवों की नीड है। इस Knowledge में हमें एक्यूरेट Knowledge की ज़रूरत होती है। एक्यूरेट Knowledge की ज़रूरत का मतलब ये है कि अगर कोई चीज़ यहाँ पे कोई भी फैक्ट है तो उसका यहाँ पे एक फैक्चुअल इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। लाइक like, जैसे मैंने आपको बताया कि जो स्नो है वो वाइट कलर का होता है, तो हम इसको डायरेक्ट नहीं मान लेंगे, इसको हम ऑब्जर्व करेंगे या फिर एक्सपीरियंस किया होगा, अनुभव किया होगा, तभी वो चीज़ मानी जाती है ना, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे एग्जाम्पल भी देख सकते हैं। तो इस तरीके से पोस्टेरियर नॉलेज में पहले से हम एक्सपीरियंस लेंगे, उसके बाद हम लॉजिक लगा के उसका कंक्लूजन तक पहुँचेंगे। सेकेंड एग्जांपल आप देख सकते हैं, जैसे सनसेट होता है, हमें पता है कि वो वेस्ट में ही होता है, ठीक है। तो ये चीज़ हमने एक्सपीरियंस करी, ये चीज़ जानी, तो ये आपकी पोस्टेरियर नॉलेज में आती है, ठीक है। दूसरा एग्जांपल ये भी कि आइस मेल्ट यानी कि बर्फ़ पिघलती है, तो ये एक फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, इसमें वेरिफिकेशन की, ऑब्जर्वेशन की नीड नहीं है, क्योंकि हमें पहले से ही इसकी, क्यों, क्योंकि हमने वेरिफिकेशन की नीड होती है और सॉरी वेरिफिकेशन ऑब्जर्वेशन की इसमें नीड होती है, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं हम, इसको ज्ञान मानते हैं, क्योंकि अगर हम इसमें एक्सपीरियंस नहीं करते कि हाँ बर्फ़ जो होती है वो पिघलती भी है या ऑब्जर्व ही नहीं करा होता तो हम इसे ज्ञान नहीं मानते। तो पोस्टेरियर नॉलेज में यहाँ पे लिखा है it is the knowledge which he gain through experience, यानी कि ये वो ज्ञान होता है जो हम अपने अनुभव के द्वारा प्राप्त करते हैं। पोस्टेरियर मीन्स आफ्टरवर्ड, जैसे मैंने बताया पोस्टेरियर का मतलब होता है बाद में। It means the knowledge which acquire after an experience, यानी कि ये वो ज्ञान होता है जब हम अपने अनुभवों के बाद कोई भी नॉलेज को यहाँ पे गेन करते हैं, कोई भी इस नॉलेज को यहाँ पे हम प्राप्त करते हैं। A posteriori judgement add to the knowledge but the knowledge yield can sometime be uncertain और प्रॉब्लमेटिक। एक पोस्टेरियर नॉलेज यहाँ पे ये भी बोला है कि हमारे किसी किसी डिसीजन में हमारे जजमेंट को भी ऐड करता है, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कुछ ऐसे यहाँ पर आपके समटाइम अनसर्टेन और प्रॉब्लमेटिक भी चीज़ें आ जाती हैं जिससे हम लोग कभी ज्ञान में क्या हो सकता है, प्रॉब्लम ला सकता है। जैसे हमारी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजिकल हो गई, तो ये सब जो होते हैं एक एग्जाम्पल हैं आपके पोस्टेरियर नॉलेज में। अब यहाँ पे जो उपनिषद है इन्होंने नॉलेज के दो प्रकार बताए हैं। पहला बताया है पैराविद्या और दूसरा बताया आपका अपैराविद्या।
पराविद्या में आपका बेसिकली ये कह सकते हो कि ये आपका रिलेट करता है फिजिकल वर्ल्ड से, यानी पराविद्या जो होता है, पैराविद्या, वो आपके फाइव सेंसेस से रिलेट कर सकते हैं। तो पैराविद्या में आप लोग नॉर्मली ये बात बोलेंगे कि ऐसा ज्ञान, ऐसी नॉलेज होती है जो हम अपनी सेंस ऑर्गन से, जितनी हमारी ज्ञान इंद्रियाँ होती हैं उसके रीजनिंग से प्राप्त कर सकते हैं और तर्क से यहाँ पे उसे प्राप्त किया जा सकता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, पैराविद्या। तो इसमें हमारी जो नॉलेज है वो हम या हमारे विचार या थॉट्स जो होते हैं हमारे अनगिनत यहाँ पे एक्सपीरियंस का एक रिजल्ट माना जाता है। यहाँ पे लिखा है it is the highest form of knowledge, यानी कि ज्ञान का एक हाईएस्ट फॉर्म है ये। पैराविद्या स्पिरिचुअल रियलाइजेशन, जैसे मैंने आपको बताया, which is knowledge of the self, यानी पैराविद्या जो होती है वो आपके आध्यात्मिक अनुभूति होती है जो खुद का ज्ञान करती है पहले।
This type of knowledge pertain to knowing oneself and establish relation between soul of God. तो ये उस तरीके का ज्ञान माना जाता है जो आपके खुद को जानने से रिलेट होता है, यानी आपके जो सोल होते हैं और भगवान के बीच में क्या यहाँ पे रिलेशन क्या है उसको बारे में इस्टेब्लिश करता है। ये होता है आपका पैराविद्या। अब आते हैं अपराविद्या के बारे में, अपराविद्या आप लोग कह सकते हैं इसे। तो ये आपकी एक लोअर नॉलेज होती है। अपराविद्या में जो भी लर्निंग यानी अधिगम का एक लास्ट स्टेप मानना होता है, यानी कि गॉड को, परमात्मा को जानने का एक आखिरी स्टेप माना जाता है अपराविद्या के अकॉर्डिंग। तो इसमें जित-, जो भी हमारे नेचर में हमारे आध्यात्मिक की जो झलक पाते हैं या आध्यात्मिक यानी कि स्पिरिचुअल जो चीज़ें आती हैं वो हमारे किससे संबंधित होती है, अपराविद्या से। तो ये जो ज्ञान होता है वो ह्यूमन बींग्स के नेचर का सबसे ऊंचा ज्ञान माना जाता है, ठीक है। और ये ज्ञान आप व्यक्ति के खुद को जानने, आत्मा और परमात्मा से संबंधित ज्ञान बताता है। तो ये आपका यहाँ पे चीज़ें आ जाती हैं। सॉरी, यहाँ पे एक मिस्टेक हो गई है, पहले वाले में आपके यहाँ पे अपेरा विद्या आएगी। अपेरा ही विद्या यानी कि अपरा विद्या ही वो ज्ञान होता है जो कि एक हाईएस्ट फॉर्म नॉलेज यहाँ पे माना जाता है और इसमें आपके एक स्पिरिचुअल यानी कि आध्यात्मिक की झलक मिलती है। तो इसमें जो आध्यात्मिक यानी स्पिरिचुअल के बारे में ज्ञान यहाँ पे रिलेट करता है, ठीक है। स्पिरिचुअल जो कि हमारे एक नेचर है वो बताते हैं। तो इसमें जितने भी हम अपने ज्ञान मानव की मेन यहाँ पे नेचर है उसका सबसे हाईएस्ट नॉलेज यानी कि ज्ञान माना गया है। तो इसमें जो ह्यूमन बींग्स होते हैं वो स्वयं को जानने, उनके आत्मा यानी कि सोल और परमात्मा के बीच में जो भी यहाँ पे रिलेशन होता है उसको इस्टेब्लिश करता है। तो ये आपकी अपारा विद्या होती है। यहाँ पे टाइपिंग में मिस्टेक हो गई है, इसके लिए सॉरी। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और सेकंड होती है अपरा विद्या, ठीक है। सेकंड होगी आपकी पराविद्या। तो पराविद्या जो होती है वो आपके फिजिकल वर्ल्ड से यानी कि आप लोग के जितने भी फाइव सेंसेस ऑर्गन होते हैं उससे रिलेट करता है। और ये आपके रिलेशनशिप किसके बारे में, मटेरियल वर्ल्ड और आउटर नेचर के बीच में रिलेशन को स्टैब्लिश करता है। तो यहाँ पे अपैरा नहीं आएगा, पाराविद्या आएगा। इस वाले मिस्टेक को आप लोग प्लीज़ ठीक कर लीजिएगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप लोगों के पराविद्या में क्या होता है कि इसमें आप लोगों के जो दो पॉइंट आते हैं ये आपको यहाँ पे पता चल गया होगा, ठीक। तो यह हमारे फाइव सेंसेस और रीजनिंग पर डिपेंड होता है, यानी कि हमारे अपनी इंद्रियों पे और हमारे तर्क से हम लोग इसे प्राप्त कर सकते हैं। तो we call it worldly knowledge, यानी कि एक संसार का ज्ञान है, इसे हम ये कह सकते हैं। तो इस नॉलेज को हम अपने पूरे वर्ल्ड के थॉट्स और अनगिनत आप लोग ये बोल सकते हैं अपने एक्सपीरियंस का रिजल्ट निकाल सकते हैं इस थॉट के नज़रिए से। तो इस मिस्टेक को आप ठीक कर लीजिएगा, बस ऊपर और यहाँ पे थोड़ा सा नीचे हो गया है स्लाइड में, बाकी सब ठीक है। करेक्टरिस्टिक्स ऑफ नॉलेज आएगा कि ज्ञान की विशेषताएं क्या-क्या होती हैं।
पहला जैसे आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है कि क्या विशेषता है, knowledge is like wealth, यानी ज्ञान क्या होता है, एक धन की तरह होता है। जिस तरीके से एक ह्यूमन बींग्स के पास पैसा आ जाता है तो उसको उस चीज़ की और डिज़ायर होती है, तो एक तरीके का नॉलेज भी क्या है यहाँ पे मनी की तरह ही बताया गया है। The more a man get, यानी कि इंसान यानी ह्यूमन बींग्स के पास जितना ही एक और चीज़ की नॉलेज होती जाती है तो उसे उस चीज़ को पाने की और इच्छा बढ़ती जाती है। The more he desire to get. Knowledge is a mean to reach the truth, experience is needed to know. तो जैसे मैंने आपको बताया था कि ज्ञान का मतलब क्या होता है कि ट्रूथ तक पहुँचने का एक रास्ता माना जाता है। Experience is needed to know, और एक आप लोगों को यहाँ पे बोल सकते हैं कि अनुभव को जानने के लिए ही एक साधन माना जाता है। Fact and values are the framework of knowledge, यानी कि आपके जितने तथ्य जो होते हैं, मूल्य होते हैं, ये आपके एक नॉलेज का फ्रेमवर्क माना जाता है। Even knowledge does not end, जैसे कि हम लोग को पता है कि ज्ञान क्या होता है,
कभी भी एंड नहीं होता, इसका कभी भी समाप्त नहीं होता। इंफॉर्मेशन आपका Sources of knowledge है, यानी कि ज्ञान आपकी इंफॉर्मेशन का एक स्रोत माना गया है, क्योंकि एक नॉर्मली बात भी बोली जाती है जो ऑलरेडी एक इंफॉर्मेशन होती है, यानी कि हमारे पास जो एक ऑलरेडी इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन होती है, हमारे पास ऑलरेडी इस चीज़ का एक्सपीरियंस है, वो क्या होता है आपके नॉलेज, यानी कि हम कोई भी चीज़ हमारे पास इंफॉर्मेशन है उसमें हम कोई भी चीज़ नया ऐड करते हैं तो वो हमारा क्या कहलाता है, नॉलेज कहलाता है। Knowledge is a very good means of education, ये पॉइंट बहुत अच्छा है कि जो ज्ञान होता है वो शिक्षा का एक आपका बेस्ट साधन मान सकते हैं आप लोग।
और ओवरऑल आप लोग दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे लिख सकते हैं कि ज्ञान एक पावर, एक शक्ति या ताकत मानी जाती है। ज्ञान कभी भी एंड नहीं होती है, यानी जो हमारा नॉलेज है वो कभी भी समाप्त नहीं होगा। ज्ञान हमेशा हमें सत्य तक पहुँचाने के लिए, ट्रुथ तक पहुँचाने के लिए एक साधन यहाँ पे माना जाता है। तो और ज्ञान का सबसे बेसिकली पॉइंट यहाँ पे जो मैंने बताया है, ज्ञान जो होता है वो एक पैसे की तरह होता है, जितना एक मनुष्य को प्राप्त होता है वो उतना ही ज़्यादा उसको पाने की इच्छा करते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली आपके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ज्ञान की पुष्टि भी की जा सकती है, क्योंकि नॉलेज मैंने आपको बताया कि उसकी पुष्टि हम लोग यहाँ पे कैसे करेंगे जब हमें उसका एक रियल ट्रुथ मिल जाएगा। तो ये हमारा ज्ञान जो है और इन्फॉर्मेशन, यानी जो हमारे कुछ फैक्ट होते हैं वो आपके आधार माने जाते हैं एक नॉलेज के, ठीक है। और इन्फॉर्मेशन आपका एक नॉलेज का सोर्स है, ये मैंने आपको बता दिया। तो ये बेसिकली कुछ इंपॉर्टेंट है जो करेक्टरिस्टिक्स आप लोग यहाँ पे लिख सकते हैं। और नेक्स्ट यहाँ पे मैंने और भी बताया हुआ है कि नॉलेज जो होता है वो सेटिस्फाई एक मोरालिटी है, यानी कि एक नैतिकता का संतुष्ट करता है। इसका मेन मोटिव क्या होता है, मेन मोटो क्या होता है कि नो द सेल्फ, यानी कि खुद को जानो, ठीक है। नो द सेल्फ लिखिए। Knowledge is mental base on inherent power, ज्ञान जो होता है वो आपके एक मेंटल बेस यानी कि मानसिक आधार पे एक निहित शक्ति मानी जाती है। It is mean of happiness to man, तो एक ये रास्ता बोल सकते हैं इंसान का नॉलेज मिलने पर कि हैप्पीनेस यानी कि इंसान की खुशी ही इस चीज़ में होती है, प्रसन्नता का एक कारण बोल सकते हैं। In knowledge lies the sense of human welfare, यानी कि ज्ञान में मानव कल्याण की भावना निहित होती है। ज्ञान जितना ज़्यादा मिलेगा उतना ही ह्यूमन के सेंसेस को यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे बढ़ती जाएंगी। तो आप ओवरऑल ये बात कह सकते हैं डिज़ायर वाली बात कि जैसे एक अमीरों की प्यास के समान होती है, प्राप्त करने के साथ साथ बढ़ती रहती है। और इन दिस लाइफ और इस लाइफ में health is the most essential knowledge after the fact, यानी कि जो हमारे यहाँ पे हेल्थ है, जो हमारा स्वास्थ्य है, वो आपके किसके फैक्ट के पश्चात सबसे आवश्यक ज्ञान माना जाता है। तो ये आपके कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं, बेसिकली आप इतने लिख सकते हैं। अब आते हैं यहाँ पे हम Sources of knowledge यानी कि ज्ञान के स्रोत क्या-क्या होते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे कि man always learn through sources, these are the sources. तो देखेंगे कि जो ह्यूमन बींग्स होते हैं, मनुष्य जो होते हैं, वो अपने अलग-अलग सोर्सेज के माध्यम से सीखते हैं। तो वो आपके यहाँ पे सोर्सेज बताए हैं। नेचर के द्वारा सीखेगा, बुक्स से होंगे, सेंस एक्सपीरियंस अपने ज्ञान इंद्रियों के अनुभव करके, एविडेंस के द्वारा, logical intelligent, inner wisdom, wisdom through insight यानी कि अंतर्दृष्टि का द्वारा ज्ञान हो सकता है आपके, क्यूरियोसिटी, प्रैक्टिस, कन्वर्सेशन। तो इस तरीके से आपके ज्ञान के सोर्सेज हैं। चलिए इसे वन बाय वन थोड़ा थोड़ा समझ लेते हैं।
तो पहला हम लोग यहाँ पे पॉइंट देखेंगे नेचर यानी कि प्रकृति। तो दोस्तों आपका जो नेचर यानी कि प्रकृति का जो ज्ञान है वो आपका मेन सोर्स माना जाता है। ये सबसे पहला सोर्सेज है आपका नॉलेज का। तो यहाँ पे हम चीज़ देखेंगे कि हर एक ह्यूमन बीइंग यानी कि हर एक मनुष्य जो होता है वो ज्ञान प्राप्त करता है जीवन से पहले या फिर जीवन के पश्चात। जैसे हम लोग नॉर्मली एक एग्जांपल देख लेंगे तो जैसे हमें पता है कि जो सूर्य है वो आपके ब्रह्मांड का, यूनिवर्स का चक्कर लगाती है और वो जो पृथ्वी है वो सूर्य का चक्कर लगाती है, राइट। और ऐसे ही जो हमारा चंद्रमा होता है वो पृथ्वी का परिक्रमा करता है। तो ये सब जो प्रोसेस है, ये सब जो क्रिया है, सब अपने आप होती रहती है। उसी तरीके से जो दिन है, रात का होना, ये सब पूरा अपने आप होता है। मौसम का बढ़ना कब बिगड़ता है, तो ये सब आपके प्रकृति अपने नियमों का पालन करती है। उनसे हम सब सीखते हैं कि किस प्रकार से अपना जीवन ठीक से हम लोग यहाँ पे चला सकते हैं। तो ये सब चीज़ें आपके प्रकृति में आ जाएगा। उसके बाद है यहाँ पे बुक्स, यानी कि आपके आ जाती है बुक, बुक यानी कि किताबें। तो किताबें यानी कि बुक्स आपका मेन सोर्सेज माना जाता है, क्योंकि पहले के टाइम पे जो जितने भी ऐसे पेपर होते थे, कागज़ का निर्माण नहीं हुआ था, पहले यहाँ पे इस्टेब्लिश नहीं हुआ था। तो लोग पहले के टाइम पे क्या करते थे कि ताम पात्र पे, पत्थरों पे यानी स्टोन पे, उस या किसी भी भोजपत्र पे उस पे लिखा करते थे। तो उन्हीं के आधार पे चलते थे, यानी कि जो भी नियम या रूल्स बनते थे उनका अनुसरण करने के लिए ये सही चीज़ें का फॉलो होता था। इसी प्रकार से हर एक पीढ़ी जब समय के अकॉर्डिंग यहाँ पे चलती गई तो उसका उपयोग करती थी और अनुपालन यहाँ पे करती थी। तो इसका यहाँ पे आ जाएगा कि आज के टाइम पे तो ऑनलाइन भी ई लाइब्रेरी के द्वारा हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, उसका अध्ययन कर सकते हैं। तो जो हम जिस सब्जेक्ट में चाहें उस सब्जेक्ट की पुस्तक यानी कि उसकी बुक खरीद सकते हैं। तो ये हमारा एक ज्ञान को अर्जित करने का सबसे बेस्ट सोर्स माना जाता है बुक। नेक्स्ट आता है आपके सेंस एक्सपीरियंस यानी कि इंद्रियां के अनुभव।
इंद्रियाँ यानी कि जो हमारे शारीरिक यानी कि जितने भी यहाँ पे ज्ञान इंद्रिय हैं, अब चाहे हम उसे डेली अनुभव भी करते हैं, यानी कि कोई भी चीज़ है उसके एक्सपीरियंस के आधार पर हर एक ह्यूमन बीइंग्स, हर एक व्यक्ति उसका परीक्षण यहाँ पे करता है, जो अलग अलग चीज़ है जिसे के सहारे हम आगे बढ़ते हैं और अपने जीवन में निरंतर बढ़ते चले जाते हैं, तो वो सेंस एक्सपीरियंस के द्वारा होता है। एविडेंस यानी कि साक्ष्य आप बोल सकते हैं। एविडेंस के द्वारा क्या होता है, हम दूसरों के एक्सपीरियंस यानी दूसरों के अनुभव और उसके द्वारा ही यहाँ पे ज्ञान को मानते हैं, यानी कि हम अपने अनुभवों के द्वारा ज्ञान प्राप्त करते हैं, उसमें आ जाता है एविडेंस, जैसे कि मैंने आपको बताया था। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि अगर हम किसी भी अलग तरीके के एक्सपीरियंस या अनुभव के द्वारा हम सीखते हैं, ठीक है, तो हम किसी भी वस्तु का ज्ञान देना, उसको समझना और उसको बताना, और किसी बात को समझने का मेन साक्ष्य क्या होता है आपका, मेन जो हमारा एविडेंस ही होता है। नेक्स्ट आता है लॉजिकल इंटेलिजेंस यानी कि तर्क बुद्धि कह सकते हो। तो जैसे कि हमारी डेली लाइफ में होने वाले जितने भी एक्सपीरियंस हैं जिन्हें हम ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं, चाहे वो आपके ज्ञान आपके रीजनिंग्स को करता हो, चाहे आपके तर्क को यहाँ पे क्या करता है, परिवर्तित हो जाता है। जब हम इसके रिजल्ट तक यानी जो हम रीजनिंग के द्वारा, तर्क के द्वारा हम अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं, ये एक मानसिक यानी कि एक मेंटल प्रोसेस भी कह सकते हैं, लॉजिकल इंटेलिजेंस में आएगा। अब आएगा यहाँ पे इनर विजडम में, तो इनर विजडम में आप लोग ये कह सकते हैं अंतः प्रज्ञा, यानी इसको अंग्रेजी में हम इंट्यूशन कहते हैं, राइट। इनर विजडम को हम इंट्यूशन भी कहते हैं। इसका मेन मतलब ये होता है कि कोई भी फैक्ट को इसको पा लेना, उसके लिए किसी भी रीजनिंग की आवश्यकता जो नहीं होती, हमारा उस ज्ञान का पूरे तरीके से विश्वास हो जाता है, यानी उसमें रीजनिंग की ज़रूरत नहीं है, उस पर बिलीव करना वो हमारे इनर विजडम में आ जाता है। विजडम थ्रू इनसाइट यानी है कि हमारा अंतर्दृष्टि द्वारा जो ज्ञान होता है, तो ये ज्ञान किस तरीके का होता है, ये जो नॉलेज होती है ये प्रतिभाशाली लोग जो लोग होंगे उसके ही द्वारा मिलती है। जैसे महात्मा बुद्ध हो गए, तो महात्मा बुद्ध जो थे वो वृक्ष के नीचे बैठने से उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था, तो एक संत महात्मा हुए थे जिनके विभिन्न विभिन्न तरीके की वहाँ पे उनको नॉलेज प्राप्त हुई थी, ठीक है। तो इसी तरीके से आपकी जो होती है इंसाइट के द्वारा भी होती है नॉलेज, और उसके बाद आपकी अनुकरणीय ज्ञान यानी कि एग्जाम्पलरी नॉलेज भी कहते हैं। तो हमारे जितने भी मानव हैं सोसाइटी में अलग-अलग तरीके के अपनी मेंटल पावर्स के होते हैं, उनकी यानी कि तीव्र बुद्धि के उनका जो मेंटल लेवल होता है वो सबका अलग-अलग होता है। कुछ यहाँ पे प्रतिभाशाली होते हैं, तो हर एक का कार्य इस प्रकार करते हैं कि वो क्या हो जाए, वो आगे जाके अच्छे से कर पाए, सैद्धांतिक तरीके से बन जाए। तो उनके द्वारा किया गया कोई भी काम जो हम स्वीकार करते हैं वो अनुकरणीय ज्ञान होता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है अनुकरण का मतलब कि जो हमारे सामाजिक में जितने अलग-अलग तरीके की कुरीतियाँ को चलती हैं उसको दूर करते हैं। इसके माध्यम से यानी कि हम लोग अनुकरणीय ज्ञान को इसके माध्यम से हम समाज में सोसाइटी को नया डायरेक्शन, नई दशा प्रदान कर सकते हैं, नई दिशा दिखा सकते हैं। जिज्ञासा यानी कि क्यूरियोसिटी, या क्यूरियोसिटी यानी कि कोई भी चीज़ को हमें जानना है, समझने की जब हमें इच्छा होती है, कोई भी सब्जेक्ट को लेकर हमें एक उत्सुकता होती है कि हाँ इस चीज़ में क्या है, इसकी चीज़ मतलब ऐसा ज्ञान जिसमें क्यूरियोसिटी हो। बिना जिज्ञासा के, बिना क्यूरियोसिटी के हम उस, जब तक हम किसी चीज़ को उसको तब तक प्राप्त नहीं होगी जब तक हम उसको पूरा रूप से नहीं जान लेंगे। जैसे एग्जाम्पल ही है कि क्यूरियोसिटी में क्या है कि हमें कोई चीज़ पता चल गई कि ये चीज़ ऐसी है, तो काफ़ी ऐसे स्टूडेंट होंगे कि उसको तब तक जानने की कोशिश करेंगे जब तक उसका एग्जैक्टली मीन तक नहीं पहुँच जाते, जब तक उनको उस चीज़ का पूरा ज्ञान नहीं मिल पाता, उनके मन में जितने प्रश्न आ रहे हैं उसका आंसर उनको नहीं मिल पाता, जब तक उनको संतुष्ट नहीं हो पाते, तो तब तक वो क्या करते हैं, ज्ञान को यहाँ पे लेते रहते हैं। तो ये सदैव क्या होगा, इसका उपयोग करते हैं, यानी कि पूरी तरीके से उसकी खोज करेंगे, उसका नया नया इन्वेंशन कर लेंगे, क्यूरियोसिटी जागती रहेगी। जब एक एक करके थोड़ा थोड़ा वो एक एक स्टेज पे पहुँच जाएंगे तब भी उनको आगे आगे स्टेप पे जाएगा, मतलब वो एक थोड़ी सी नॉलेज भी गेन कर लेंगे तब भी उनको क्यूरियोसिटी रहेगी कि अब क्या होगा, इसको और हम किस तरीके से बदल सकते हैं। तो ये आएगा क्यूरियोसिटी में। प्रैक्टिस अभ्यास में हो जाएगा। हर एक यहाँ पे ह्यूमन बींग्स होता है वो अपने एक्सपीरियंस के माध्यम से ही सीखता है। डेली वो नए अपने एक्सपीरियंस में कुछ ना कुछ यहाँ पे ग्रहण करता है, यानी उसको एक यहाँ पे बोल सकते हैं कि डेली कुछ ना कुछ आधार उनका मेन कार्य होगा। आने वाले सभी जितने लोग होते हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ज्ञान प्राप्त करते हैं, क्योंकि लाइफ में सब डिफरेंट डिफरेंट लोगों से मिलते हैं, सबको अलग तरीके के कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ वो अलग लोगों से सीखते हैं। और जो अभ्यास होता है यानी कि जो प्रैक्टिस होती है, तो एक वो जरिया होता है जिसमें हम लोग हर एक काम को अच्छे तरीके से करते हैं बार बार और एक अच्छे रिजल्ट तक पहुंचा जा सकता है। तो हमारा जो अभ्यास है, जब जो हमारा प्रैक्टिस है वो पूरा नहीं होता तो हमारा रिजल्ट भी अच्छा नहीं आएगा। जैसे हमारे एग्ज़ाम है, अगर हम उसमें कोई भी मैथमेटिक्स का सॉल्व कर रहे हैं, जब तक अगर हम उसमें बार बार प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो हम अपनी गलती से नहीं सीखेंगे तो हमारा रिजल्ट किस तरीके से आएगा। तो बेसिकली यही चीज़ आएगी कि जो शिक्षा जो आती है वो आपके आगे बढ़ानी है, तो उसके लिए हमें अपने प्रैक्टिसों की भी बहुत ज़रूरत होती है। कन्वर्सेशन में, संवाद में आप लोग कह सकते हैं कि इसमें ज्ञान को बढ़ाने का ही एक मीडियम माना जाता है, एक ज़रिया माना जाता है जिसके द्वारा हम ज्ञान प्राप्त करते हैं या फिर इसको आत्मसात करते हैं। तो आप लोगों की जितने भी यहाँ पे मुहावरे होते हैं उनके द्वारा ही, जैसे आपने देखा होगा, जैसे एक संवाद है, उदाहरण के कारण भी आप बोल सकते हैं, जैसे स्वच्छ भारत, स्वच्छ भारत अभियान हो गया, पानी पियो छूट कर, ऐसे करके आ चीज़ आती है। तो ये अलग अलग तरीके की क्या होते हैं, एक आपके संवाद होते हैं। इस प्रकार से कई संवाद अलग अलग आते हैं। पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया, तो ये जो आपकी कन्वर्सेशन जो आती है, तो ये सारे एग्जाम्पल माना जा सकता है। तो इस प्रकार के जो आपके कई संवाद हैं वो आपके हर एक मनुष्य के ह्यूमन लाइफ में अलग तरीके के इफेक्ट डालता है, तो वो आपके ज्ञान के सोर्सेज माने जाते हैं। अब आ जाते हैं आपके यहाँ पे फैक्ट ऑफ नॉलेज, जिसमें लोकल एंड यूनिवर्सल नॉलेज आते हैं, कॉन्क्रीट और एब्सोल्यूट नॉलेज आता है, theoretical and practical, contextual and textual और school and out of school. ये पांचों के पांचों आपके बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके शॉर्ट में भी आते हैं, लॉन्ग में अगर होगा तो नॉलेज के साथ इसको पूछ लिया जाता है। तो वो डिपेंड करता है कि किस तरीके से आपके कौन से यहाँ पे चीज़ें आएंगी। चलिए इसको देख लेते हैं।
तो पहला हम लोग यहाँ पे देख लेंगे लोकल और यूनिवर्सल यानी कि स्थानीय सार्वभौमिक ज्ञान कौन कौन से होते हैं। तो चलिए वन बाय वन देख लेते हैं। जैसे लोकल Knowledge होता है यानी स्थानीय ज्ञान, तो local knowledge is the term which is known for the people living in specific location, यानी कि एक वो तरीके का ज्ञान होता है जो आप एक स्पेसिफिक लोकेशन पर जैसे आसपास के लोगों से ही इसे लिया जा सकता है। ये आपके बेस्ड ऑन एक्सपीरियंस या आपके अनुभवों पर डिपेंड होता है, ठीक है, बेस्ड होता है। Local language is unique for every culture और सोसाइटी। लोकल लैंग्वेज यूनिक हो सकती है क्योंकि हमारे अलग अलग तरीके की सोसाइटी है। ओवरऑल अगर पूरे वर्ल्ड में भी देखोगे तो अलग अलग स्टेट उसके अंदर आते हैं, तो सबके अपने यहाँ पे कल्चर्स होते हैं, सबकी अपनी सोसाइटी होगी, तो वो आपकी लोकल लैंग्वेज भी वहाँ की यूनिक होगी। जैसे आपका होगा कि हमारे यहाँ की मातृभाषा हिंदी है और अदर लैंग्वेज अदर स्टेट पे जाके देखेंगे तो वहाँ की लैंग्वेज किस तरीके की होगी, कहीं इंग्लिश होगी, कहीं पंजाबी बोली जाती होगी, ठीक है, कहीं संस्कृत बोली जाती होगी, तो कहीं आप लोगों की उर्दू बोली जाती है, कहीं फ़ारसी बोली जाती है। तो वही एक तरीका है कि हर एक कल्चर और हर एक सोसाइटी की अपनी खुद की लोकल लैंग्वेज होती है। इसी का उल्टा यहाँ पे आता है यूनिवर्सल यानी कि सार्वभौमिक ज्ञान। तो universal knowledge is term what is known for everyone, यानी कि वो शब्द होता है जो सभी के लिए जाना जाता है, वो सबके लिए सेम होती है, ठीक है। It exist regardless of whether the individual is aware of that fact और नॉट, यानी कि ये इस बात पे ध्यान देता है इस बिना मौजूद कि व्यक्ति के उस फैक्ट से अवगत है या नहीं है, यानी कि इसमें ये चीज़ ज़्यादा ध्यान दी जाती है कि ऐसा कुछ नहीं है कि जो हम टॉपिक यहाँ पे बच्चों को बता रहे हैं कोई भी फैक्ट पता चल रहा है तो वो उसे पहले से पता है या फिर इस बात का पता नहीं है, तो ये इस बात पे ध्यान नहीं दिया जाता, उसके अकॉर्डिंग ही यूनिवर्सल यहाँ पे Knowledge दे दी जाती है। यूनिवर्सल Knowledge जो होती है वो सबके लिए सेम होती है, ठीक है, चाहे वो कोई सा भी कास्ट का हो, कहीं कोई सा भी कम्युनिटी या समुदाय का हो या फिर कोई से भी सोसाइटी का हो। जैसे कि लोकल लैंग्वेज में हम बताया था कि सबके अपने अपने अलग अलग कल्चर हो गया, अपने सोसाइटी के हिसाब से लोकल लैंग्वेज होती है। अगर यहाँ पे कोई व्यक्ति अपनी सोसाइटी को बदलेगा तो वहाँ के कल्चर उसके लोकल लैंग्वेज भी बदली जा सकती है, कुछ चेंजेस आ जाएंगे। बट यूनिवर्सल में क्या होता है, सबके लिए एक जैसी होगी, सबके लिए एक समान होती है यूनिवर्सल लैंग्वेज। इसमें चाहे वो कोई से भी कास्ट का, कोई भी जाति का, कोई भी समुदाय या फिर समाज का आता हो। तो ये होती है आपके लोकल और यूनिवर्सल लैंग्वेज में। नेक्स्ट आता है कॉन्क्रीट और एब्सोल्यूट Knowledge, जिसे हम लोग यहाँ पे पूर्ण ज्ञान या ठोस ज्ञान कहते हैं। तो दोस्तों एक बात इंपॉर्टेंट और है, एब्सोल्यूट को एब्स्ट्रैक्ट Knowledge के भी नाम से जाना जाता है, तो इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। कॉन्क्रीट Knowledge में क्या होता है, जैसे कॉन्क्रीट Knowledge में हम लोग ये बोल सकते हैं कि जो चीज़ एग्जिस्ट कर, जैसे कि आज के टाइम पे जो चीज़ एग्जिस्ट करती है या फिर जो पहले से करती थी, जिसके फैक्ट मिलते होंगे, लाइक जैसे डायनासोर हो गया एग्जांपल के तौर पे। क्यों? क्योंकि वो लोग बोलते थे कि डायनासोर, क्योंकि आज के टाइम पे तो लोगों ने नहीं देखा है डायनासोर होते थे, बट वो एग्जिस्ट करती थी, उसके कुछ ना कुछ वहाँ पे एविडेंस मिले होंगे, तब जाके तो ये बात मानी जाती है। तो कॉन्क्रीट Knowledge भी वही होती है। रेफर टू ऑब्जेक्ट और event that are available to the senses, यानी कि आप वो वस्तुएं जो आपकी कोई भी यहाँ पे बोल सकते हैं इवेंट के द्वारा या फिर आपके सेंसेस के द्वारा उपलब्ध होंगी तो वो यहाँ पे मानी जाएंगी। जो आपके सेंसेस हैं वो सेंसेस के मतलब यहाँ पे यानी कि जो हम अपने ज्ञान इंद्रियों के द्वारा महसूस कर पाते हैं, उसे देख पाते हैं, जैसे कि लाइक हमारे बुक्स हो गई, ठीक है, फ़ोन हो गए, इनके जो हम अच्छे से छू सकते हैं, इनसे देख सकते हैं, तो इनसे हम नॉलेज ले सकते हैं। In concrete knowledge mental effort is not involve, और कॉन्क्रीट नॉलेज में जो होता है इसमें मेंटल एबिलिटी शामिल नहीं होता है, ठीक है। और concrete knowledge only have a generalise concept of all the things. Normally देखा जाए तो जो आपका कॉन्सेप्ट नॉलेज यानी ठोस ज्ञान जो होता है वो हमारी सारी चीज़ों को लेकर एक क्या करता है, जनरलाइज कॉन्सेप्ट बताता है, एक अवधारणाएं होती हैं इसमें सिंपल सी। Concrete thinking is based on seeing and also in fact. जैसे मैंने आपको बताया कि कॉन्क्रीट या जो होती है इसमें हम हर चीज़ को देख सकते हैं, महसूस कर पाते हैं, तो एक फैक्ट होता है उस पर आधारित ये होती है। एब्स्ट्रैक्ट में इसका उल्टा होता है, यानी एब्स्ट्रैक्ट नॉलेज में हम लोग वो आइडिया है जो आपके विचारों से, आपके व्यूज़ से, उसका कोई भी यहाँ पे शारीरिक रेफरेंस या फिर संदर्भ नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है abstract term refer to ideas और कॉन्सेप्ट, यानी कि जो हमारा एब्स्ट्रैक्ट नॉलेज है, पूर्ण जो ज्ञान है, ये हमारे आइडियाज़, हमारे विचारों पर, हमारे व्यूज़, अवधारणाओं पे क्या करते हैं, संदर्भित करते हैं, यानी कि रेफर करते हैं। इनका फिजिकली यानी कि शारीरिक रूप से कोई भी रेफरेंस नहीं होता। Mental process is involve to abstract knowledge. मानसिक प्रक्रिया अमूर्त ज्ञान से जुड़ी है, यानी कि जो मेंटल प्रोसेस है वो एब्स्ट्रैक्ट नॉलेज जो से इंक्लूड है, क्योंकि हमने कॉन्क्रीट में पढ़ा कि इसमें मेंटल एफर्ट की कोई भी नीड नहीं होती, बट इसमें होगी। क्यों? क्योंकि हम इसमें यहाँ पे अपना स्किल का यूज़ करते हैं। किसमें? एब्स्ट्रैक्ट नॉलेज में, यानी कि पूर्ण ज्ञान में यहाँ पे इस बच्चे का स्किल यहाँ पे अपना यूज़ करेगा। Abstract knowledge have a very specific concept of thing, यानी एब्स्ट्रैक्ट नॉलेज है वो आपके कोई से भी अवधारणाएं का एक यहाँ पे विशिष्ट माना जाता है किसी भी वस्तु का। Abstract knowledge is based on idea. Simple सी बात है, क्योंकि कॉन्क्रीट नॉलेज में अगर आपने देखा होगा तो वो आपके फैक्ट पर डिपेंड करती है और यह आपके आइडिया पे बेस्ड करती है। जैसे कि अगर हम लोग कोई भी टॉपिक को यहाँ पर seven to ten, ten pages का पढ़ते हैं और बाद में हम उसको जो हमने सात से दस पेजेस में पढ़ा है वो हम लोग क्या करते हैं ट्वेंटी टू फोर्टी पेज में भी अगर हम बना देते हैं, राइट। इस चीज़ को यहाँ पे याद रखना कि अगर सात से दस पेज हम कोई चीज़ पढ़ते हैं और उसको हम बीस से चालीस पेज में बना देते हैं, तो जो सात से दस पेज पढ़ रहे हैं तो ये आपकी कॉन्क्रीट हो जाएगी, ठीक है, ये आपकी कॉन्क्रीट नॉलेज कहलाएगी। पर हम जब उसको पढ़ के बीस से चालीस पेज में कन्वर्ट करने लग जाते हैं तो वो आपकी क्या होती है, एब्स्ट्रैक्ट नॉलेज कहलाती है। क्यों? क्योंकि हम अपने नॉलेज को यहाँ पे एक्सपेंड करते हैं। कैसे करते हैं? थिंकिंग के द्वारा, रीजनिंग के द्वारा, यानी कि हम अपने अन-, सोच के द्वारा और अपने तर्क के द्वारा उसको एक्सटेंड करते हैं और तब जाके वो इतने पेज यहाँ पे आगे हो जाते हैं। तो सिंपल सा आप एग्जाम्पल यहाँ पे कह सकते हैं। तो ये आपके आइडियाज़ पे
यहाँ पे बेस्ड करती है। नेक्स्ट आता है थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल नॉलेज। थ्योरेटिकल नॉलेज आप लोग सिंपल कह सकते हैं कि थ्योरेटिकल नॉलेज जो होती है एक वो इंफॉर्मेशन होती है जो हम लोग पढ़ के, देख कर, ठीक है, पढ़ के, देखने से, सुनने से, इन सब की कोई भी चीज़ों की जब जानकारी प्राप्त करते हैं वो थ्योरेटिकल होती है। जैसे कि हम बुक पढ़ रहे हैं तो बुक को हम अच्छे से उसको देख सकते हैं, उसकी रीडिंग कर सकते हैं, या फिर कोई भी उसे पढ़ रहा है तो सुन सकते हैं, तो ये होगी theoretical knowledge. Basically tell the why behind any study, यानी कि नॉर्मली कह सकते हैं कि किसी भी स्टडी के या फिर किसी भी चीज़ के पीछे या फिर कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो उसके पीछे का बेसिकली क्या उसका मेन, उसको क्या उसका पीछे का अर्थ है ये बताता है थ्योरेटिकल में। और theoretical is the base of any knowledge, तो ये आपके किसी भी ज्ञान के आधार पर डिपेंड होता है। प्रैक्टिकल नॉलेज में दूसरा होता है, प्रैक्टिकल नॉलेज में आपके implementation of the thing which you have study in theory, यानी कि आपके व्यवहारिक ज्ञान उस चीज़ों को यहाँ पे प्रैक्टिकल मानता है जिसका आपने अध्ययन किया है, ठीक है। Practical knowledge is based on theoretical knowledge, theory पे डिपेंड होती है इसमें पूरा का पूरा, और ये आपके हाउ बिहाइंड द स्टडी यानी कि पढ़ाई के पीछे कैसे है, यानी व्यवहारिक ज्ञान जो है, प्रैक्टिकल नॉलेज जो है वो आपके स्टडी के पीछे कैसे होगी इसका राज बताता है। थ्योरेटिकल में हमने बुक नॉलेज पढ़ ली, अब हम उसको लाइफ में किस तरीके से अपने फॉलो करने वाले हैं, प्रैक्टिकली उसके अंदर हम क्या-क्या स्किल जोड़ रहे हैं, किस तरीके से उसको आगे हम लोग करेंगे, तो वो आपका प्रैक्टिकली होगा। होता है ना कोई चीज़ कि अगर हम कोई चीज़ पहले थ्योरेटिकल सीखते हैं, उसको बाद में हम प्रैक्टिकल करके देखते हैं, तो वो आता है कि आखिरकार ये वो नॉलेज है, वो ज्ञान को बताता है कि पढ़ाई के पीछे उसका क्या इसका मेन एम है। जैसे हमने बोला था कि कोई भी यहाँ पे नॉलेज है, कोई भी ज्ञान है, उसका मेन चीज़ हम कब मानेंगे, कभी-कभी उसको चीज़ को प्रैक्टिकली देखना होता है। जैसे हम साइंस में भी कुछ चीज़ें ऐसे होती हैं जहाँ पे एक्सपेरिमेंट काफ़ी करवाया जाता है कि अगर नॉर्मली काफ़ी बार आप लोगों ने सुना होगा कि पेंसिल को जो हम शॉप करते हैं उसको करके हम इरेजर बना सकते हैं, कुछ भी ऐसे फैक्ट बताएगा, तो ये प्रैक्टिकली बच्चे करके भी देखते हैं, राइट। तो कुछ ऐसे एग्जाम्पल होते हैं जिनको हम प्रैक्टिकली करते हैं तो वो आपके अंदर क्या आ जाती है, ये प्रैक्टिकल नॉलेज। नेक्स्ट आता है कॉन्टेक्चुअल और टेक्सचुअल नॉलेज, यानी कि प्रासंगिक और पाठ्य ज्ञान होता है। इनके नाम से ही पता चल रहा है। टेक्सचुअल लर्निंग में क्या होता है, take place when we gain knowledge by reading a text, यानी कि वो नॉलेज होती है जो हम टेक्स्ट के द्वारा, बुक के द्वारा पढ़ते हैं, ठीक है। पाठ को पढ़कर, कोई भी सब्जेक्ट के किसी टॉपिक को पढ़कर हम ज्ञान प्राप्त करते हैं, वो टेक्सचुअल नॉलेज में आती है। बट कॉन्टेक्चुअल लर्निंग में क्या होती है कि when student are able to construct meaning based on their own experience, यानी जब वो अपने अनुभव के द्वारा किसी अर्थ को समझकर उसका कंस्ट्रक्ट, उसका निर्माण करने के लिए कैपेबल होता है, एबल होता है, उसको कॉन्टेक्चुअल लर्निंग कहते हैं। कॉन्टेक्चुअल लर्निंग आपके कंस्ट्रक्ट थ्योरी पे डिपेंड होती है, ठीक है, रचनावादी पे। और जो आपकी टेक्सचुअल लर्निंग होती है वो थ्योरेटिकल नॉलेज होती है। क्यों? क्योंकि वो हमने बुक से, यानी कि हमने कोई भी पार्ट को पढ़ के उसके बाद हमने उसका ज्ञान को प्राप्त किया था। बट कॉन्टेक्चुअल में कंस्ट्रक्ट है, बच्चा यहाँ पर निर्माण कर रहा है, तब जाकर उसने सीखा है।
In textual learning both teaching in based on reading text, यानी कॉन्टेक्चुअल लर्निंग में कह सकते हैं कि दोनों ही जो टीचिंग यहाँ पे हो रही है वो रीडिंग टेक्स्ट पे ही होगी, बट कॉन्टेक्चुअल में टीचिंग और लर्निंग यानी जो आप लोगों की शिक्षण और अधिगम है ये आपके मल्टीपल कॉन्टेक्स्ट मान के आपके मल्टीपल विभिन्न संदर्भों पर डिपेंड होती है, क्योंकि जो लर्निंग होती है वो एसेस्ड होती है इन डिफरेंट वेज, क्योंकि हम लोग कोई भी चीज़ सीखते हैं उसका मूल्यांकन के लिए अलग अलग तरीके यहाँ पे फॉलो किए जाते हैं। बट टेक्सुअल लर्निंग में यानी जो टेक्सुअल है और जो लर्निंग है, शिक्षण है और अधिगम है, इसमें टीचिंग किस पे होती है? सिर्फ रीडिंग पे। बच्चा अगर कोई चीज़ बुक में पढ़ रहा है उसका अगर लर्निंग करना है तो उसका टीचिंग मेथड एक ही है कि वो टेक्सुअल रीडिंग है, यानी पाठ पढ़ने पर ही उसका दोनों चीज़ यहाँ पे माना जाएगा। In student learn from each other, जो बच्चा है वो दोनों से सीखेगा, यानी बच्चा जो है वो आपस में एक दूसरे से ही सीखते हैं, लर्न करके ही सीखेंगे। और यहाँ पे टेक्सुअल में क्या होता है, इसमें student desire to read something increase, यानी बच्चा क्या होगा कि इसमें छात्रों को कुछ पढ़ने के लिए यहाँ पे डिज़ायर को यहाँ पे बढ़ाया जाता है, इंक्रीज़ किया जाता है। मोटिवेट टू कंपोज, यानी कि उसकी मोटिवेट किए जाते हैं, प्रेरित किया जाता है। And express idea in textual form, और व्यक्त करने के लिए यानी कि वो जो भी अपने थॉट्स है, अपने विचार है, वो अपने टेक्स्ट यानी कि करिकुलम पाठ्य रूप में अपने विचारों को यहाँ पर आगे बढ़ा सके, लिख सके टेक्सुअल टेस्ट में, उस चीज़ के लिए उसको यहाँ पे मोटिवेट किया जाता है। और आपके आता है कॉन्टेक्चुअल, ये आपके हायर ऑर्डर थिंकिंग होती है और ये प्रॉब्लम सॉल्व इंकरेज करता है, यानी कि आपके समस्या के समाधान को एक मोटिवेट किया जाता है कॉन्टेक्चुअल लर्निंग में। बट टेक्सुअल में क्या होता है, it help in increase imagination and reading and writing skill. क्यों? क्योंकि ये एक ये आपके पाठ्य पुस्तक से रिलेट होता है, तो इसीलिए ये आपके इमेजिनेशन को और आपके रीडिंग और राइटिंग कौशल को बढ़ाने में मदद करता है। तो ये होते हैं आपके कॉन्टेक्चुअल और टेक्सुअल नॉलेज। आज का लास्ट टॉपिक है जो कि है school and out of school knowledge, आपका लास्ट पांच फैसेट्स बोल सकते हैं। इसमें बोला है स्कूल और स्कूल से बाहर का ज्ञान, तो इसके नाम से जैसे आप फॉलो करेंगे, स्कूल लर्निंग इन्वॉल्व, यानी जो स्कूल लर्निंग है स्कूल का यहाँ पे सीखने का, अधिगम का इन्वॉल्व करता है the effort of teacher inside the school, यानी जो टीचर का एफर्ट होता है स्कूल के अंदर, तो वो उनके सारे प्रोसेस, उनके सारे एफर्ट्स इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं। और आउट ऑफ स्कूल में देखोगे तो इसमें टीचर्स का कोई एफर्ट्स नहीं है, इसमें पेरेंट्स का, हमारे जितने भी रिश्तेदार होते हैं, दोस्त होते हैं, या पूरे सोसाइटी यानी कि समाज का इसमें ज़्यादा इन्वॉल्व होता है। स्कूल की लर्निंग में एक लिमिटेड टाइम पीरियड पे होता है, यानी कि एक यहाँ पे सीमित समय होगा, एक टाइम लिमिट होता है कि इतने से इतने तक ही हम बच्चे को यहाँ पे लर्निंग कराएंगे, बच्चा इतने में सीखता है। But out of learning school में ये एक नेवर एंडिंग प्रोसेस कह सकते हो जो कि कभी ख़त्म नहीं होती, इसकी कोई टाइम लिमिट नहीं होती है।
School prepare student for outer world. School क्या करता है कि स्टूडेंट को आउटर वर्ल्ड यानी कि बाहर की दुनिया के बारे में सब कुछ सिखाते हैं, उसके बारे में बताया जाता है, उसके बारे में तैयार किया करवाते हैं बच्चों को, बाहर की दुनिया के बारे में प्रिपेयर करते हैं। और आउट ऑफ स्कूल के जो होते हैं इसमें बच्चे को स्कूल के लिए तैयार किया जाता है, किस तरीके से आपको जाना है स्कूल में, किस तरीके से बिहेव करना है, क्या क्या चीज़ होती है, बहुत तरीके के होंगे, मतलब लाइक इस तरीके से यहाँ पे होती है। स्कूल आपकी एक फॉर्मल एजेंसी होती है एजुकेशन की, मतलब आप फॉर्मल एजेंसी बोलेंगे, एक औपचारिक एजेंसी है जो कि स्कूल है। और यहाँ पे इनफॉर्मल एजुकेशन होती है, यानी कि एक वो तरीके की शिक्षा जो अनौपचारिक तरीके से कराई जाती है, जो कि एक होम में या तो फैमिली के द्वारा सोसाइटी के द्वारा कराई जाती है, ठीक है। और स्कूल लर्निंग में आप बोल सकते हैं whatever the child learn inside the school, यानी कि जो कुछ भी बच्चा स्कूल के अंदर सीखता है कम्स अंडर स्कूल लर्निंग, तो वो क्या करेगा, वो स्कूल के अंदर ही सीखेगा। मतलब कुछ ऐसे ज्ञान होंगे जो बच्चा स्कूल के अंतर्गत ही सीखता है, ठीक है। ऐसा कुछ जो भी कुछ वो सीखेगा वो स्कूल की लर्निंग के ही अंदर आएगा। बट आउट ऑफ स्कूल में whatever the child and outside the school, तो उसे हम क्या कहेंगे, बच्चा जो कुछ भी स्कूल के बाहर सीखेगा, स्कूल में नहीं सीखता, तो उसे हम क्या कहते हैं, आउट ऑफ स्कूल लर्निंग या आउट ऑफ स्कूल नॉलेज भी कह सकते हैं। तो school and out of school learning से आपको पता चल गया होगा कि बच्चा जो भी ऐसा ज्ञान जो स्कूल के द्वारा स्कूल से ही अर्जित करता है, स्कूल से ही सीखता है कोई भी अधिगम, तो वो आपका स्कूल लर्निंग कहलाएगा। और जो बच्चा स्कूल के बाहर कोई भी चीज़ सीखेगा, कोई भी बाहर के कोई भी क्या सीखता है, अधिगम सीखता है, कोई भी सीखने की प्रक्रिया सीखेगा, तो वो आपका आउट ऑफ लर्निंग में आ जाता है। तो ये थी आज की वीडियो, आई होप आप लोगों को बेनिफिट लगी होगी। तो आज के सारा इंपॉर्टेंट टॉपिक, इससे बाहर एग्जाम में कुछ नहीं आता है दोस्तों। आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी हद तक बेनिफिट लगी होगी। तो अगर आप लोगों ने वीडियो लास्ट तक देखी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.